नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि nifty50 और banknifty की कल क्या चाल रहेगी इंडेक्स की। तो निफ्टी में जो आप देखते हैं, अ, अ, क्या बोलते हैं आपका ट्यूसडे को जो था 26 पॉइंट की तेज़ी बनी थी और हमने प्रेडिक्ट किया था 100 पॉइंट की तेज़ी, लेकिन उतनी कोई खास तेज़ी जो है निफ्टी में नहीं बनी। लेकिन अभी भी मैं आपको कहूँगा, मुझे लगता है बजट से पहले या बजट के बाद निफ्टी जो है 25,000 के लेवल को छू लेगा, क्योंकि 24,600 के लेवल पे निफ्टी जो है बहुत स्ट्रांगली टिका हुआ है और काफ़ी स्ट्रांगली जो है निफ्टी बैठा हुआ है। जब तक निफ्टी जो है 24,200 नीचे नहीं आता तब तक मुझे नहीं लगता nifty50 में आपको कोई भी कमी देखने को मिली या कोई भी जो है वीक सेंटीमेंट या वीक ट्रेंड जो है देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से जो है निफ्टी में आपको 25,000 के टारगेट देखने को मिल जाएंगे। तो nifty50 में आप जो है बाइंग करके चलिए, कोई भी कमी आपको जो है nifty50 में देखने को नहीं मिलेगी। आपको जो है 25,000 के टारगेट nifty50 में बड़े आराम से देखने को मिल जाएंगे। तो nifty50 एक बाय कॉल रहेगा, बेफिक्र होकर आप जो है nifty50 में बाइंग करके चलिए। nifty50 एक बाय कॉल रहेगा। और कल की जो चाल रहेगी मेरे हिसाब से निफ्टी इंडेक्स में वो ये रहेगी गाइस, कल जो है निफ्टी में तकरीबन 80 पॉइंट की तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। और जो है कल एक्सपायरी भी है तो थोड़ा वॉलेटाइल सेशन जो है रह सकता है। शुरुआत में मार्केट का रुझान थोड़ा जो है वॉलेटाइल रहेगा, लेकिन लास्ट में मुझे लगता है कि शॉर्ट कवरिंग हमें देखने को मिलेगी और जो है 80 पॉइंट की तेज़ी हमें nifty50 में देखने को मिलेगी। तो गाइस, बजट भी अब पास आ रहा है, तो निफ्टी में आप जो अब पोजीशन है जो है कॉल साइड में बनाना शुरू कर दीजिए। मुझे लगता है निफ्टी में जो है बजट तक जो है 25,000 के लेवल्स आपको अचीव होते हुए दिखेंगे। तो कल की PREDICTION हमारी ये है, 80 पॉइंट की तेज़ी nifty50 में कल हमारी तरफ से मुझे लगता है देखने को हमें मिलेगी। तो चलिए अब आपको banknifty के बारे में बताते हैं। तो गाइज banknifty के बारे में आपको बताते हैं। तो banknifty में हमने आपको कहा था कि 150 से 200 पॉइंट की तेज़ी बनेगी, लेकिन यहाँ पे जो है हल्की गिरावट हमें कल देख, अ, ट्यूसडे को देखने को मिली। तो मैं आपको यही राय दूंगा, banknifty कल जो है मुझे लगता है कल स्ट्रगल करेगा और तकरीबन 150 पॉइंट जो है banknifty कल गिरेगा। कल जो है यहाँ पे जो है प्रॉफिट बुकिंग होगी और बैंकिंग स्टॉक्स के जो नंबर्स हैं वो भी मार्केट को कुछ खास मुझे नहीं लगता आने वाले लगेंगे, जिसकी वजह से banknifty थोड़े प्रेशर में रहेगा और banknifty में जो है कल आपको 150 पॉइंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। निफ्टी में जो है तेज़ी बनेगी, लेकिन banknifty थोड़ा स्ट्रगल कर सकता है, थोड़ा वीक सेंटीमेंट और थोड़ा वीक ट्रेंड हमें जो है banknifty में देखने को मिल सकता है। तो गाइज़ मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, nifty50 में आप जो है कॉल साइड में बैठे, banknifty को थोड़ा कल शॉर्ट करके बैठेगा। तो निफ्टी में 80 पॉइंट की तेज़ी और banknifty में 150 पॉइंट की गिरावट, क्योंकि गाइस बैंकिंग सेक्टर के जो नंबर्स हैं वो उतने खास नहीं आ रहे, थोड़े वीक आ रहे हैं, जिसकी वजह से NIFTY BANK थोड़े प्रेशर में रह सकता है गाइस। बाकी बजट तक जो है मुझे लगता है NIFTY BANK में आपको जो है 53,000 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं, लेकिन अभी कल के लिए NIFTY BANK में आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। तो गाइस कोई भी अपडेट आता है इंडेक्स से रिलेटेड हम आपको बता देंगे, तो प्लीज़ हमारे चैनल।